Hello everyone in the series of Transfer of Property Act, today we are going to discuss the provision of lease, that lease is given under section 105 to 117, so first the definition of lease, what is lease, so मैं आपको एक जनरल ने अटोटेक्शन देता हूँ, lease के बारे में, lease का मतलब होता है, एक property में transfer हो रहा है, लेकिन जो property का transfer हो रहा है, वो एक certain interest transfer हो रहा है, उसमें partial interest transfer हो रहा है उस property में, मतलब lease जब किसी property का होता है, तो उसमें सिर्फ एक interest transfer होता है और वो transfer होता है, right to enjoy that property, that is the position of that property, कि आप जब lease करते हैं किसी property को, तो आप किसी property का position transfer करते है बाकि जो अधर राइट रहते हैं जहां उस अधर जो जो राइट है उस में जैसे उस प्रॉपर्टी की जो ओनरशिप है उस प्रॉपर्टी में या फिल कोई अधर रिइंड या वह transfer होता है Lease का जो definition जो है section 105 में दी है 105 बात करता है Lease of immoveable property जो lease होता है वो हमेशा immoveable property परोपटी का होता है कभी भी जो lease होगा वो Representatives का नहीं होगा Lease हमेशा immoveable property का होता है lease of immoveable property अगर यह सपोज माले जे कोई property वहां पहिता है और उसका किसी में डेना होता है तो वह जह लाता है सिलायो resist टो वहां पर जिलerve जो प्र पाइस और वहां पर होता हैं पर करते हैं अंडियन कारने का देमर्बाइट उसोगत है के लिए transfer के जाता है made for a certain time मतलब आपको यहां पर time fix करना पड़ेगा कि कितने time के लिए कर रहे हो express और implied एक्सप्रेस और implied से मतलब यह है कि आप यहां पर लिखके दे रहोगे इतने time के लिए या फिर और in perpetuity in consideration of a price paid और promised consideration का मतलब होता है कुछ ऐसा amount जो आप return करते हो कोई भी चीज मिलने पर तो यहां पर जो चीज मिल रही है वो मिल रहा है एक right वो right है right to enjoyment या फिर right to possession उस property का उस property का अगर आपको possession मिल रहा है तो आपको उसके ले क्या करना पड़ेगा एक consideration देना पड़ेगा consideration एक amount होता है जो यहां पर बता रखा है या तो वह money की form में हो या a share of crops हो मतलब crops मतलब जो फसल होती है उसका कोई हिस्सा या कोई आप service दो उसकी जगे और any other thing of the value और कोई वी ऐसी चीज जिसकी कोई भी value होती है आप वह चीज जिसको अगर प्रवाइड करवा रहे हैं तो वह एक consideration माना जाता है यहां पे तो रेंडर पीरियोडियकली और on specified occasion to the transfer by transfery तो इसमें बता रखा है कि पीरियोडियकली मतलब आप एक particular period के बाद उसका payment जो है consideration जो है एक particular period के बाद देंगे और specified occasion of the transfer by transfery और occasion का मतलब यह है कि कौन सी place पे कितने वज़े कहां कौन सी तारिक को यह सारी जो चीज है यह transfer or transfery अपने आप decide कर ले who accepts the transfer on such term और जब कोई transfer ऐसा accept कर लेता है तो उसको lease बोलते हैं तो overall lease की बात यह है कि lease में एक राइट होता है इंजरमेंट का जो transfer होता है और consideration दिया जाता है जया तो paid हो सकता है या फिर promise हो सकता है या फिर money की form में या share की form में share of crops हो सकता है फिर कोई service उसके भिहाफ में या फिर कोई भी ऐसी thing जिसकी कुछ value हो मतलग यह है कि आप एक immobile property को lease रखना चाहते हैं तो आप अगर property का possession ले रहे हैं तो आप उसकी कोई भी thing ऐसी जो value मालीजी आप एक diamond है अगर आप किसी को diamond दे रहे है in return as a consideration और आप उस property का position ले रहे हैं तो यहाँ पर यह चल जाएगा यहाँ पर यह value transfer होगा लेकिन अगर property movable है तो वह इस act से गवर नहीं होगी moveable property Indian contract act से bailer और baili वाले जो rights होते हैं उनसे गवर होगी bailer वाले bailment से फिर उसमें पता रखा है कि lesser कौन है lessie कौन है premium क्या है और rent क्या है तो जो person यहाँ पर property transfer करेगा वो तो होता है lesser जैसा अगर हम transferer देखें तो transferer ही lesser होगा transferer का मतलब कौन के जो person property दे रहा है तो lesser का मतलब कौन जो person property देगा और lessie का मतलब कौन जो person property लेगा और in return consideration देगा suppose मा लिजे 2 person है आपे तो 1 person जो property लेगा जो ये A person है ये property लेगा तो ये consideration देगा और ये property देगा तो consideration लेगा तो मतलब ये है कि property ये A person है और ये B person है तो जब A person ने अपने property B को दी तो ये जो B person है in return consideration देगा वो consideration कुछ भी हो सकता है वो consideration जो B दे रहा है A को वो या तो money या share of crop या फिर कोई service या फिर कोई भी ऐसी thing जिसकी value हो तो ये B A को देगा उसके बाद आता है कि premium और rent क्या है premium का मतलब होता है जब एक specified जो amount होता है जब यहां पर जो money की बात करिए हमने अगर वो as a lump sum मतलब एक साथ हम payment कर देते हैं तो वो होता है premium लेकिन जो rent है rent क्या होता है कि एक ऐसी चीज है जो time to time change हो सकती है सपोज माले जिए share of crops है आपने कोई property आपने लीज करी आपने कोई लैंड थी उसको लीज करी लैंड लीज करने के बाद आपने बोला कि आप मुझे in return share of crops देंगे इस लैंड से आप जमने चनलन करेंगे उसका वनद मेरा होगा हर बार हो सकता है कि लैंड से जतना produce ह कर आे हर महीं न या हर साल जितना product हो रा ऊई ऐसा जरूरी नहीं हमेशा बरावर होगा तो वह ज्यादा भी हो सकता और वह कम भी हो सकता है जो प्रोडूस हो रहा है लेकिन जो प्रीमियम है वह एक ऐसा अमाउंट होगा मैंने जो फिक्स होगा जो एक बार में पे किया जाता है अब हम आगे बात करते हैं इस प्रोविजन की जो section 106 में बात करिए कि duration of lease in the absence of written contract or local uses कि जो आप lease दे रहे हैं किसी परसन को तो उसकी duration क्या होती है उसके बारे में बात करी है यहां पर तो यह बात करता है कि in the absence of a contract or local law or uses to the contrary जब तक कोई भी ऐसा contract या फिर कोई भी लॉकल लो या फिर कोई भी ऐसा यूसर नहीं माना जाएगा या फिर नहीं है वहां पर या फिर कोई contract जो बन रहा है लोगों के बीच में दो लैसर और लैसे के बीच में जो agreement हो रहा है वो नहीं है तो क्या होग का a lease of property, immovable property for agriculture और manufacturing first shall be deemed to be a lease from year to year तो कोई भी जो lease आप दे रहे हैं अगर वो agriculture land के लिए या फिर manufacturing process के लिए या तो आप agriculture process के बाद आप कुछ होगा सकते हो उस पर कोई भी फसल होगा सकते हो या फिर कोई भी manufacturing, manufacturing का मतलब कोई भी चीज जिससे कोई चीज produce हो सके raw material से final good बनने की process, जो manufacturing process होती है, तो अगर वो ऐसा कोई भी काम हो रहा है, तो वो उसको हमेशा जो आप lease दोगे वो हमेशा year to year होगी, फिर बात आरिए terminable, अब अगर terminable का मतलब होता है कि खतम करनी है, on the part of either lesser or lessy, तो अगर जो ये agriculture और manufacturing purpose के लिए आपने lease दी अगर आप इसको ख खतम का सकता है, by six months notice, तो ये six months का आपको एक notice देना पड़ेगा पहले, कि आज मैं आपको notice दे रहा हूं कि छे महीने बाद मेरी ये property इसको खाली कर दे, मेरी ये land इसको खाली कर दे, ये छे महीने बाद का process है, छे महीने पहले आपको मतलब notice देना पड़ेगा, अगर agriculture और manufacturing process है, फिर बात करता है, and a lease of immobile property for any other purpose shall be deemed to be a lease from month to month, और अगर agriculture और manufacturing purpose के अलावा कोई purpose के लिए आप lease दे दे हैं किसी को, सपोज मानले जी आपने lease दिये, कोई भी ऐसी land की, कि आप यहाँ पर marriage home चला लीजिए, तो marriage home ना तो agriculture purpose के लिए, ना manufacturing purpose के लिए, तो अगर उसने lease द program को hold करने के लिए, तो वो जो lease दी जाएगी, वो month to month दी जाएगी, मतलब हर महिने दी जाएगी, एक महिना, फिर एक महिना, फिर एक महिना, फिर एक महिना, फिर एक महिना, ऐसे करते हैं, on the part of either lesser or lessie, terminable जो होगा, मतलब खतम जो होगी, वो lesser lessie का सकते हैं, by 15 days notice, ऊपर आपको मेरी property, यह जो मेरी land है, इसको मैं lease दे रहा हूँ, पास साल के लिए, आप इस पे कोई भी शादी समारों का program करवा सकते हैं, तो यहाँ पे इनके बीच में जब contract बन चुका है, तो फिर आप ऐसा नहीं कह सकते हैं, जो other purpose है, तो वो एक महिने का होना चाहिए, अगर वो पास साल के लिए बन सकता है, अगर contract हो जुआ है, तो इसका सब close to बात करें था, not withstanding anything contained in the any other law for the timing in force, मतलब इसका यह है, कि कोई भी चीज, कोई भी बात, किसी भी law में कहीं भी, कुछ भी लिखी हो, the period mentioned in subsection 1, shall commence from the date of receipt of notice, जो यह notice की बात है, कि 6 महीने और 15 दिन, 6 महीने जब agriculture और manufacturing के बात है, 15 दिन कब, जब कोई other purpose है, agriculture और manufacturing के अलावा, तो जो notice का date माना जाएगा, वो उस दिन से माना जाएगा, जिस दिन आपको notice receive होगा, उस दिन से नहीं माना जाएगा, जिस दिन से आपने post किया है, जैसा कि contract में हम जब revocation या फिर acceptance भेशते हैं, उस दिन वाली बात को नहीं मानते हैं, यहाँ पर notice माना जाएगा, जिस दिन receipt हो चुका है, सब clause थरड़ बात करता है, notice अंदर subsection 1 shall be not due to be invalid, merely because period mentioned therein fall short of the period specified अंदर subsection, जो इसा का कि यहाँ पर period बता रखा है, 6 महीने और 15 दिन notice वाला, तो सिर्फ इस कारण से हम invalid नहीं मानेंगे, कि यह जो 6 महीने और यह जो 15 दिन का period है, यह short पढ़ रहा है, कैसे, suppose मानली जी किसी person को आपने lease दी, 1 February, 1 January 2019 से आपने lease शुरू करी, कि एक साल के लिए आपको मैं lease दे रहा हूं, अब एक साल के लिए जब आपने lease दी है किसी person को, और अगर आपको उससे खाली करवानी है, उ मेरे को मेरी जमीन बापिस चीए, मेरे को ये land बापिस करो, तो वो 6 महीने पहले notice देगा, मतलब जैसे ही जो 6 महीना आएगा, 16 2019 जैसे ही आएगा, तो उस दिन आपको ये notice उस person के पास पहुच जाना चीए, तब तो फिर आप 1 December 2020, 1 December 2019 को आप ये जनवरी 2020 को आप ये जमीन खाली करवा लोगे, तो गएगी 6 महीने प्रायर, लेकिन अगर सपोज माली जी आज 8 महीना चल रहा है, 8 महीना 2019 का चल रहा है, मतलब अगस्त का महीना चल रहा है, 2019 का, अब आपको notice देना है, तो जब 6 महीने का अगर आप notice दोगे उसको, क्योंकि agriculture and manufacturing purpose के लिए आपने दे रखा है वो काम, तो यहाँ पर 6 महीने कम पढ़ेंगे, क्योंकि 8 महीना चल रहा है, और एक साल में 12 महीने होते हैं, आपने एक साल के लिए lease दी थी, तो सिर्फ 4 महीने के लिए आपके पास टाइम पचा है, दो महीने नहीं बचे, तो यहाँ यह बात यह कह रहा है, तो जब 2 महीने और निकल जाएंगे, जैसे 8 महीने से आपने नोटिस पहुचाया उसके पास, एक आठ 2019 को अगर नोटिस उसके पहुचता है, लेसी के पास, तो एक आठ 2019 से 6 महीने बाद तक अगर जो लेसर है, कोई भी सूट अफ एजेक्टमेंट, सूट अफ एजेक्टमेंट का मतलब होता है, खाली कराने का, कि जमीन आप मेरी खाली करो, आपका कोई राइट नहीं है, इस पर प्रजेशन का, तो वो होता है, सूट अजेक्टमेंट, अगर वो सूट फाइल नहीं करी है, 6 महीने तक, मतलब 1 मार्च 2020 तक अगर उसने ये जो सूट है, ये फाइल नहीं करी है, तो जब इस ग्राउंड पे इन्वैलिड नहीं मानी जाएगी, वो जो नोटिस आप दे रहे हो, वो इस ग्राउंड पे इन्वैलिड नहीं माना जाएगा, अगर वो 1 मार्च 2020 तक नोटिस जो सूट है, नहीं फाइल करता है, तो 1 मार्च 2020 के बाद उसके पास राइट है, कि फिर वो खाली करवाले, तो यहां पे 6 महीने का पूरा टाइम पीरिड हो गया, और अगर 15 दिन की अगर हम बात करें, तो 15 दिन में भी सेम चीज है, कि आप 15 दिन कम बच रहे हो, तो 15 दिन पूरे हो जाएंगे, जिस दिन, जिसे 7 दिन का इटाइम बचा है, तो 7 दिन, और 8 दिन और जोल लेजिए, जिस दिन 15 दिन हो जाएंगे, जब तक आप सूट कर दो तो आपके पास राइट आ जाएगा इसको खाली करवाने का सब क्लोस फॉर बात करता है एवरी नोटिस अंडर सब्सक्शन वन सब्सक्राइव ज़री है लेसर या लेसी का फिर इसमें बात करिए मեղ और और पोस्ट में θα आयर वाइट गा कर सकता है capital श्रूक्त कर सकता है कैसे बहुत से कर दे और टेंडर डिलीवर परस्टेनली टुसके पर पोस्ट कर दे उस लिटर को या फिर हम डिलीवर कर दे डारेट जाके और one of his family और servant at his resident अगर वो घर पे भी नहीं मिल रहा है तो उसके family member यह resident resident जो उसका house है उस पर वहाँ पर जाके residence पर जाके देखे आजाओ जो जो मिल रहा है आपको उसका family member फिर इसमें बात करी है कि if such tender or delivery is not practical अगर ऐसा प्रैक्टिकल ही नहीं है आप घर भी नहीं जा सकते आप पोस्ट भी नहीं बेश सकते तो आप कोई भी conspicuous place जो होता है जो आपने property आपनी transfer करी है जिसको आपने lease दिया है वो उस place के आसपस कोई भी ऐसा पार जो easily noticeable हो उस person को lessy को या फिर lesser को जो भी notice दे रहा है उसके against वाले person को वहाँ पे आप इसको paste कर देंगे तो ऐसा मान लिया जाएगा notice serv हो गया है खाली कराने का फिर इसमें बात करिए कि lease how made कैसे lease made होगी lease बनाने का कैसे तरीका क्या तरीका है lease कैसे बनती है अगर आप कोई lease बनाते हैं जो एक साल से ज़्यादा की या फिर एक साल तक की है और उसमें yearly rent reserve भी कर रहे हैं कि इतना rent हम fix करके इतना लेंगे मतलब एक premium के amount मांग दीजिए तो वह हमेशा registered instrument होगा तो वह मतलब उसको आपको महाँ पर register करवाना है फिर इसमें लिखा है all other leases of immobile property may be made either by register instrument और by oral agreement accompanied by delivery of possessions और other leases of immobile property का मतलब यह है कि अगर कोई year to year वाली lease नहीं है मतलब कोई 11 महीने की 10 महीने की 8 9 7 6 5 4 3 2 1 कोई भी इतने भी महीने की कोई भी lease अगर आप दे रहे हैं तो वह या तो आप register instrument से करवाओ या फिर आप oral agreement से करवाओ लेकिन अगर आपने सपोज माल लीजिए 11 महीने की lease दिया 10 महीने या 9 महीने जित्ते महीने की वी एक साल से कम की अगर आप लीज दे रहे हैं और आपने एक written agreement बना लिया है तो वह written document जो बना है उसका registration होना जरूरी है लेकिन अगर आ agreement नहीं बना रहे है आप oral से transfer करने हो तो कोई registration की जरूरत नहीं होती है वेर लीज अफ इंब्र प्रपरटी इस मेडवा रेजिस्टर इंस्ट्रूमेंट सच इंस्ट्रूमेंट और वेर देर आर मोर देन वंस्ट्रूमेंट इज इंस्ट्रूमेंट शेल बाए बोथ लेसर लेसी और जब आप यह लीज ट्रांसवर करते हैं किसी को तो यह लैसर और लैसी इन दोनों के साइन होने चीए अब आप नए चीज यहां यह देखेंगे कि अगर हम सेल करते हैं अगर हम गिफ्ट देते हैं तो यहां पर हमेशा हमको अटेस्टेशन की जरूरत होती है तो उपर कर सकते हैं तो यह बात कर रहा है कि जो एक साल से ज्यादा की लीज है या फिर उन से ज्यादा एक साल से जयादा की यह चाल वाली है जनपे यह रेंट है उनको छोड़के other than तो मतलब जो है कि 12 महीने से कम वाली जो लीज होती है उनके लिए state government हर टाइम अपने notification में notification से official gadget में कुछ भी बात लिख सकती कुछ बता सकती है कि उसका registration है वो registration करवाना जरूरी है नहीं करवाना oral करवाना है कैसे करवाना है वो state government के ओपर है आप लिए ले ले लुट टाराली ले जाओ लेट लेटी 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 है यह बने लेटी है